हमारे साथ Rajya Sabha के महासचिव Desh Deepak Verma जी हैं। उन्होंने बताया अभी कि किस तरह से योग के माध्यम से तमाम बीमारियों से दूर रहा जा सकता है और अपने वज़न को भी नियंत्रित किया जा सकता है। अभी इन्होंने Yoga का एक सेशन के माध्यम से अपने तमाम जो दिनचर्या उसको साझा किया। सर हमारे साथ में हैं। सर, ये जो Yoga Fasting जो Plank का आपने अभी साझा किया है, किस तरह से फ़ायदेमंद है आपके लिए?
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि वर्क प्लेसेस में आज बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज़ में ये तरीका आ गया है कि हम वर्क प्लेस पे भी एक्सरसाइज कर्मचारियों से, अधिकारियों से कराते हैं, ताकि क्योंकि अगर अच्छे स्वस्थ हमारे लोग रहेंगे शासन में काम करने वाले, सरकारी कार्यालयों में, Rajya Sabha सचिवालय में, तो उनका आउटपुट भी अच्छा होगा, रिजल्ट अच्छे होंगे और सबसे बड़ी बात कि उनकी माइंड में पॉजिटिविटी आती है। ये पॉजिटिविटी जो है वो हमारे सरकारी कार्यों के संचालन में बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम हर समस्या को पॉजिटिविटी से देखें। तो इसके लिए मैंने आज इन लोगों के साथ स्वयं Yoga, Fasting और Plank, ये वाई एफ पी, ये मैंने इनके साथ आज किया। और Yoga के कुछ जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको लेकर के, जिसमें सूर्य नमस्कार भी शामिल हैं। उसके अलावा Fasting, जिसमें दो तरह की Fasting होती है, sixteen plus eight intermittent fasting जिसको कहते हैं, और एक ट्वेंटी फोर आवर Fasting. और तीसरा Plank. Plank में ये बेसिकली कोर एक्सरसाइज है, बॉडी का जो कोर पोर्शन है उसकी एक्सरसाइज के लिए है। और इन तीनों का कॉम्बिनेशन करके एक पैकेज से कैसे अपने शरीर को, मन को स्वस्थ रखा जा सकता है, अपने वेट को कम नियंत्रित रखा जा सकता है, और ख़ास करके जिसको हम कहते हैं जिद्दी फैट, जो आदमी के मिडिल सेक्शन में इकट्ठा हो जाता है, उससे दूर रह करके अपने को स्वस्थ कैसे बनाया जा सकता है, इस पर हम सब लोगों ने मिल करके बैठ के एक्सरसाइज किया ताकि हम सब स्वस्थ रह सकें, मन से भी और शरीर से भी।
सर, अभी आपने Plank के माध्यम से दिखाया, ढाई मिनट का सेशन आपने किया, बहुत मुश्किल है, आमतौर पे तीस सेकंड के ऊपर लोग नहीं कर पाते हैं। कितने दिन की प्रैक्टिस ये है जो आप इस लेवल पे आ सके और कितना आपको इससे फ़ायदा हुआ, वज़न कितना आपका कम हुआ?
मैं पहले तो जब Plank करना शुरू किया था तो मैं पंद्रह सेकंड से ऊपर नहीं कर पाता था। अब मुझे करते हुए लगभग सात महीने, सात आठ महीने हो गए होंगे। और मैंने करीबन अपना जो वज़न है वो इम्पोर्टेंट बात है कि वज़न जो हमने लूज़ किया वो इंचेस में लूज़ किया। कहते हैं कि आप इंचेस में लूज़ करिए या केजीज़ में लूज़ करिए, तो मैंने पहले इंचेस में लूज़ किया। और इंचेस में लूज़ करना मतलब मेरे जो मेरी टमी होती थी, जो बीच के पोर्शन में जो जिसको तोंद कहते हैं, वो वाली, वो उसको मैंने सबसे पहले उससे दूर हुआ और वेट भी हमारा करीबन कम हुआ है। और मुझे अच्छ-, अच्छी बात है कि ये एकाएक वेट नहीं कम हुआ है, ये मुझे हर हफ्ते या पंद्रह दिन के बाद मैं वेट जब लेता हूँ तो आधा के जी कम होता गया और इस तरह से मैंने करीबन टेन के जी वेट लूज़ किया।
आमतौर पर सर मानना है कि साउथ एशिया में जिसका जिक्र किया आपने, सेंट्रल ओबेसिटी जो बहुत ज़िद्दी होता है और आपने उस पर काम किया, तो आपको लगता है कि ढाई मिनट के का ये Plank ये लोगों के लिए काफ़ी है?
देखिए, मैं साइंटिस्ट तो हूँ नहीं, लेकिन मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ ऐसा हुआ और बहुत ही जादुई ढंग से हुआ। इसलिए मैंने सोचा कि मैं अपने साथी अधिकारियों और कर्मचारियों से इसको शेयर करूं और अगर वो चाहें तो इसको अडॉप्ट करके अपने जीवनचर्या में इसको ला सकते हैं।
Rajya Sabha TV के दर्शकों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं उनको ये देना चाहूँगा कि आप अपने को स्वस्थ रखिए, अपने को फिट रखिए, चाहे आप जो भी तरीका अपनाना चाहते हैं, जो भी ये एक तरीका है जो मैंने बताया, आपके और भी तरीके हो सकते हैं, खेल कूद हो सकता है, उन किसी भी तरीके से अगर आप अपने को फिट रखेंगे तो एक फिट सिटीजन ही देश को फिट बना सकता है, देश को ऊंचाइयों तक ले जा सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका Rajya Sabha TV से बात करने के लिए। तो आपने देखा किस तरीके से महासचिव महोदय ने बताया कि योग, Fasting और Plank के इस समन्वय से तमाम चीज़ों से हम दूर रह सकते हैं, बीमारियों से दूर रह सकते हैं और स्वस्थ भी रह सकते हैं। कैमरामैन डी के पांडे के साथ मोहम्मद फातेह टीपू, Rajya Sabha TV.